हेलो डियर स्टूडेंट्स, मैं राजकुमार आप सभी साथियों का स्वागत करता हूं अपने परिवार PVRstudy में। जैसा कि आप जानते हैं कि हर रोज़ सुबह आठ बजे से आपकी class10th की मैथ चलती है और इसी क्रम में आज भी आपकी क्लास शुरू हो चुकी है। आज बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये सिर्फ टेन के लिए नहीं बल्कि सबके लिए है। पूर्ण वर्ग विधि से द्विघात समीकरण हल करना। परफेक्ट रूट मेथड क्या होता है? जब सामान्य तरीका फेल हो जाए तो एक बड़ा हथियार उठाते हैं, वो क्या होता है आपका, एक प्रकार समझ लो पूर्ण वर्ग वाला। समझ रहे हो ना आप लोग, जिसे श्रीधराचार्य सूत्र कहते हैं कि नहीं, वो तो अलग होता है, पूर्ण वर्ग अलग होता है। तो दोनों के बारे में हम डिस्कस करेंगे, लेकिन बारी बारी से। चलिए फटाफट शुरू करते हैं। आप सभी छात्र जल्दी से सेशन को शेयर करें फटाफट, जल्दी से, आ, देर ना करें। जो बच्चे class10th में हैं वो जान लें कि ये उनकी बुक का सवाल है बच्चा, ठीक है। अपनी बुक खोल लो जल्दी से फटाफट। 4.3 एक्सरसाइज 4.3 आप लोग खोल लो। आ, वैसे हमारे में तो भाई ये पेज नंबर 97 पे है, अगर आप में भी है तो 97 खोल लो, ठीक है। आ, नहीं तो 97 मत खोलो, चलो जो भी है आपका जहाँ भी वहीं खोल लो। चलिए तो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। आ, पहला सवाल जैसे कि मैं देख पा रहा हूँ, आप लोग लिखो जल्दी से। टू एक्स का स्क्वायर, सवाल लिखो जल्दी से। मिस्टर प्रवीण कुमार, आदेश कुमार, कपिल कुमार, देवेंद्र, प्रियंका, अंकिता, सवाल लिखो। पहला नंबर सवाल, फर्स्ट नंबर का फर्स्ट पार्ट है, एक्सरसाइज 4.3 टेंथ मैथ। चलो क्या कहता है बच्चा, ध्यान से लिखो। टू एक्स का square minus seven x plus three है, इसको हम बाद में लिखेंगे, पहले ऊपर का टाइटल लिख देते हैं जिससे कि बच्चे समझ पाएं कि इसमें क्या करना है। यदि निम्नलिखित द्विघात समीकरणों के मूलों का अस्तित्व हो तो इन्हें पूर्ण वर्ग बनाने की विधि से ज्ञात कीजिए। यदि निम्नलिखित द्विघात समीकरणों के, यहाँ पे पहले ये चीज़ समझ लो आप लोग, नहीं तो बुक नहीं तो लिख लो। यदि निम्नलिखित द्विघात समीकरणों के मूलों का अस्तित्व है, बोल रहा है कि यदि द्विघात समीकरणों के मूलों का अगर अस्तित्व है तो इन्हें पूर्ण वर्ग विधि से हल कीजिए। अगर अस्तित्व नहीं है तो कोई बात नहीं, अस्तित्व है तो ऐसा ही तो लिखा है ना भाई, ऐसा ही तो है ना। अस्तित्व हो तो पूर्ण वर्ग विधि से हल कीजिए। यहाँ तक दिख रहा है ना, ये क्लियर है? हाँ, अब ध्यान दो, पूर्ण वर्ग विधि से हल करिए। बहुत सिंपल सा तरीका है पूर्ण वर्ग विधि वाला, एकदम सिंपल है, वेरी आसान है। देखो कैसे, इसमें का चार पार्ट दिया बच्चा, जिसमें का पहला पार्ट मैं आपके सामने प्रदर्शित कर रहा हूँ। टू एक्स का स्क्वायर माइनस का सेवन एक्स और इसमें है प्लस का थ्री इक्वल शून्य जीरो। मिस्टर अनुज, क्या दिक्कत हो रही है आपको बेटा, बताओ जल्दी से। नेहा प्रजापति, पूजा कुमारी, दीपांशु, जिनको कोई दिक्कत होगी बता देना। बहादुर सिंह, सब समझ में आ रहा है ना, एकदम अच्छा ना? चलो, पूर्ण वर्ग विधि से इनको कैसे हल करेंगे। अच्छा ठीक है, अगर हम सिंपल वाला मेथड याद करें जैसे हम लोग पहले पढ़े थे तो कैसे पढ़ते थे भाई, दो का तीन में गुणा कर लो, दो तिहाई छः, गुणा करने पर छः आए, जोड़ने पर सात आए। गुणा करने पर क्या आए, छः आए, और जोड़ने पर सात आए। बताओ ऐसी कोई गिनती है? सभी लोग दिमाग लगा लो कि अगर किन्हीं दो गिनती का गुणा करें तो कितना आए, छः आए, और अगर जोड़ दें तो सात आए, हो जाएगा ना? हाँ हो जाएगा, ठीक है। ये क्या है, ये मेथड मध्य पद को दो भाग में डिवाइड करके हल करना कहलाता है कि गुणा करने पर जो आए जोड़ने पे आए, इसे मध्य पद को तोड़ना कहा जाता है। बिल्कुल रिसु जी बिल्कुल सही, वेरी गुड। दीपांशु का भी सही है। लेकिन हमें क्या कहा है, ये विधि नहीं लगानी है, हमें तो ये विधि लगानी ही नहीं है। ये तो कह रहा कि पूर्ण वर्ग विधि से हल कीजिए। तो पूर्ण वर्ग विधि का पहले स्टेप समझ लो, क्या क्या करना है, लिखो। इसमें नियम देख लो, इधर साइड में चाहे लिख लो आप लोग नियम या स्टेप जो भी समझ लो। आ, साइड में मैं लिख देता हूँ, इधर साइड आप लोग नियम लिख लो। सबसे पहले क्या करोगे, यक्स स्क्वायर के गुणांक से दोनों पक्षों में भाग, गुणांक से दोनों पक्षों में भाग करेंगे, ये नियम है पहला, दोनों पक्षों में भाग। पूर्ण वर्ग विधि थोड़ा कठिन होता है, लेकिन तीन नियम है, अगर तीनों याद कर लोगे, तीनों याद क्या समझ जाओगे, एकदम आसान हो जाएगा। तो चलो, यक्स स्क्वायर का यहाँ पे गुणांक दो है, नहीं समझ में आएगा तो बता देना। तो बच्चा हम क्या करेंगे, यक्स स्क्वायर का जो गुणांक है यानी दो, उससे हम सभी में भाग दे देंगे दोनों तरफ। तो भाग देने का मतलब है कि जितने भी नंबर हैं सभी में हम उससे क्या करेंगे, भाग दे देंगे। अवंतिका पटेल जी आ रहा समझ में ना, समझ में आ रहा ना? तो ये मैंने क्या किया, एक्स स्क्वायर के गुणांक से भाग दे दिया। ये पहला स्टेप था, पहला स्टेप मैंने पूरा कर लिया।
दूसरा स्टेप क्या कहता है, ध्यान दो। दूसरा स्टेप कहता है कि मध्य पद को दो बटा दो से गुणा करिए। देखो मैं स्टेप स्टेप आसान आसान बताऊंगा। दूसरा स्टेप कहता है कि मध्य पद को दो बटा दो से गुणा करें। ध्यान से देखना, पूर्ण वर्ग बनाने की ये तीन चार स्टेप हैं, तीन स्टेप हैं। तीन स्टेप में आप बड़े आसानी से कर ले जाओगे, एकदम इजी से। मध्य पद ये है बच्चा ना, यही है ना, तो ये देखो भाग होगा तो कट जाएगा, माइनस ये मध्य पद है, इसे हमें दो बटा दो से गुणा करना है, ये सेवन एक्स अपान टू और प्लस ये थ्री अपान टू इक्वल ये जीरो हो जाएगा, भाग जाएगा। तो ये दो स्टेप हो गए ना, एकदम आसान है ना। देखो समझने की कोशिश करोगे बहुत मज़ा आएगा, ठीक है ना। मिस्टर अवधेश क्या समस्या हो रही है आपको, बताते जाना तुरंत। ये दो स्टेप हो गया। तीसरा स्टेप में क्या करोगे बच्चा, बहुत इजी है, एकदम आसान है। तीसरा स्टेप में क्या करना है, मध्य पद में, मध्य पद में मत करो इसको, थोड़ा सा सूत्र मॉडल लिख लो। मध्य पद इंटू वन अपान टू, ठीक है। मध्य पद को एक बटा दो से गुणा करोगे, ये मध्य पद भाई ये सॉरी हाँ हाँ ठीक है, ओके ओके, ऐसे नहीं, लेकिन थोड़ा सा इसमें एक्सप्लेन करो। चलो, मध्य पद के गुणांक को, यानी मध्य पद का गुणांक गुणे एक बटा दो, ये करना है। मध्य पद का गुणांक आप यहीं से देख लो, सात है ना, मध्य पद का गुणांक सात है, लेकिन यहाँ देखो जहाँ हमें करना लास्ट में तो सात बटा दो हो गया है, यानी हमारा जो मध्य पद का गुणांक है सेवन अपान टू है। क्या है बच्चा यहाँ पे सेवन अपान टू है, इसे हम एक बटा दो से गुणा करेंगे तथा तथा प्राप्त संख्या का वर्ग जोड़ देंगे और घटा देंगे, ठीक है, ध्यान देना, का वर्ग जोड़ेंगे जोड़ेंगे और घटाएंगे। ये तीन स्टेप अगर पालन कर लोगे तो आसानी से कर ले जाओगे। class10 के जो भी बच्चे एक्टिव हैं बड़े प्यार से कर लेंगे। तीन ही स्टेप फॉलो करना बच्चा, पूर्ण वर्ग विधि में सिर्फ तीन स्टेप। पहला स्टेप एक्स स्क्वायर के गुणांक से दोनों पक्षों में भाग कर दो। दूसरा स्टेप है मध्य पद को दो बटा दो से गुणा कर दो, मैंने दो पद दो कर लिए। तीसरा थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, मध्य पद के गुणांक को एक बटा दो से गुणा करो तथा प्राप्त संख्या का वर्ग इसी में जोड़ दो और घटा दो। तो हम तीसरा स्टेप पे चलते हैं, दो मैंने कर लिए हैं।
मध्य पद का गुणांक आप देखो, अगर यहाँ पे सेवन एक्स अपान टू, इसमें एक्स का गुणांक क्या है, चलो फट से बताओ बच्चा। सेवन एक्स अपान टू में एक्स का गुणांक क्या है बेटा, देखो यहाँ पे ये सेवन एक्स अपान टू है ना, इसमें अगर एक्स के गुणांक की बात करें तो क्या है भाई, यही है ना, सेवन अपान टू इसका गुणांक है एक्स का ना, बिल्कुल। दीपांशु, रिशु, सूजल कौन है भाई, very good, seven upon two है। एक्स का गुणांक क्या है, सेवन अपान टू है, यानी हम समझ गए कि इसका गुणांक क्या है, सेवन अपान टू है। कह रहा कि वन अपान टू से गुणा कर दो, तो बच्चा इसे मैंने क्या किया, वन अपान टू से मल्टीपल कर दिया। अवंतिका पटेल जी बिल्कुल आपका भी सही है भाई। और इस तरह से हमें सेवन अपान फोर प्राप्त होगा, सेवन अपान फोर। भाई गेम बी एस पब्ज हरियाणवी, आप अपना नाम बताइए। सेवन अपान फोर ना, सेवन अपान फोर। कह रहा था कि मध्य पद के गुणांक को एक बटा दो से गुणा करिए, वो मैंने कर लिया, तथा प्राप्त संख्या का वर्ग यानी सात बटा चार का वर्ग, सेवन अपान फोर का वर्ग इसमें जोड़ देंगे और घटा देंगे। क्या करेंगे, जोड़ देंगे और घटा देंगे। तो चलिए सात बटा चार हमें मिली है, तो हम सात बटा चार इसमें जोड़ेंगे और घटाएंगे। कहाँ पर जोड़ेंगे, पहले इसको गुणा कर लेंगे, नीचे नीचे का गुणा करेंगे, ऊपर का गुणा नहीं करेंगे। यहाँ पे ध्यान देना, हर हर का गुणा कर लेना, अंश का नहीं करना। तो बच्चा ये हो जाएगा दो गुणे सात गुणे यक्स, और हर हर का गुणा कर लोगे बच्चा तो ये फोर हो जाएगा, जिसे आप सेवन के नीचे लिख देना बस। अब इसी जो सेवन अपान फोर मिला था ना, उसका वर्ग यानी सात बटा चार का वर्ग जोड़ दो और माइनस सात बटा चार का वर्ग घटा दो। ये ऐसा क्यों किया जाता है, पूर्ण वर्ग बनाने के लिए किया जाता है, जिससे कि मान पे कोई फर्क ना पड़े, इस वजह से घटा भी दिया जाता है और काम भी बन जाए। लास्ट में जो बचा है थ्री अपान टू, उसको लिख के बराबर शून्य कर देंगे। बस यही पूरा स्टेप था बाबू, यही पूरा स्टेप था भैया। अब आप इसे हल कर लो, आपका उत्तर आ जाएगा। समझ में आया? जल्दी से बताओ यस या नो, फटाफट सभी बच्चे जल्दी से बता दो। अब मैं ये नियम मिटाऊंगा, इसी क्वेश्चन को उधर सॉल्व करूंगा क्योंकि नीचे दिख नहीं रहा होगा ना, ठीक है। देखो इसमें थोड़ा दिमाग एक्स्ट्रा लगाना होगा, सभी बच्चे नहीं रुकेंगे यहाँ पर। मिस्टर सूरज कुमार कुछ समझ में आया? यहाँ पे सभी बच्चे नहीं रुकेंगे मुझे पता है, क्योंकि ये थोड़ा सा दिमाग वाला सवाल है और दिमाग लगाना चाहते नहीं है बच्चे, दिक्कत की बात ये है। हाँ तो यहाँ पे सभी बच्चे नहीं रुकेंगे, आएंगे बहुत जुड़ेंगे, देखेंगे दो चार सेकंड भाग जाएंगे, एक आध दो मिनट, लेकिन ये मत भूलना कि इससे पीछा नहीं छूटने वाला। अगर आगे पढ़ाई करोगे ना, कुछ भी करोगे, ये पूर्ण वर्ग विधि तुमको सीखना ही पड़ेगा। तो इसके लिए क्या करोगे, पढ़ना पड़ेगा। भागने से काम नहीं बनेगा कि हाँ हम यहाँ नहीं पढ़ेंगे छोड़ देंगे, नहीं फेल हो जाओगे ना तो टालोगे आराम से।
चलो इसमें से कोई हल करके इसका आंसर बताएगा क्या यक्स का मान निकालना है? कोई भी बता सकता है, जो भी बच्चा ट्राई करे। आ, मैं इसको थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ जिससे अच्छा दिखे। चलो आगे बढ़े। अब इनको सबको समेट के ऊपर ले जाएंगे। यहाँ पे हम लोग हल करेंगे, इनको अच्छे से ढंग से हल करेंगे। ये लो, जगह बन गई ना, बहुत अच्छा मैदान है। अब एक चीज़ आप ध्यान दो, जिन बच्चों को याद है जिनको नहीं याद है वो भी ध्यान देंगे। यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ फार्मूला, चलो मैं यहाँ लिख के दिखा देता हूँ। बच्चा ये फार्मूला तो तुम लोग को याद होगा, ए प्लस बी का होल स्क्वायर। नहीं याद है तो ज़रा एक बार मनन कर लो। ये होता था ना ए का square plus two A B और प्लस बी का स्क्वायर, ये फार्मूला होता है ना। वही फार्मूला अगर यहाँ पर अपनाओ तो देखो आ रहा कि नहीं। अगर हम ए की जगह पर यक्स माने और बी की जगह पर सेवन अपान फोर माने तो देखो आ रहा कि नहीं आ रहा है। बोलिए आशीष चौहान बताइए। सेवन अपान फोर को हमने बी माना है, यक्स को ए माना है, तो देखो फार्मूला क्या बनता है। ये देखो ए का स्क्वायर मतलब एक्स का स्क्वायर हो रहा है, माइनस टू का टू, और यहाँ पर बी पहले है ए बाद में है, तो चाहे ए पहले करो या बी पहले करो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि गुणा में अगर तीन में दो का करोगे या दो में तीन का तो वही आता है। तो देखो ये गुणे टू इंटू ए गुणे बी बन रहा है और प्लस देखो ये बी का स्क्वायर है। बोलो फार्मूला बन रहा है ना, सूरज वर्मा बन रहा है ना, बन रहा है ना बच्चा। तो ये फार्मूला आपका बन रहा है, क्या बन रहा है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर का सूत्र बन रहा है। किसके साथ में बन रहा है बच्चा, ध्यान दो, प्लस बन रहा है कि माइनस बन रहा है यार? माइनस वाला बन रहा है याद रखना, प्लस वाला नहीं बन रहा है। फार्मूला कौन सा बनेगा भैया, माइनस वाला बनेगा बाबू, माइनस वाला बनेगा, निगेटिव वाला। यानी हम ये इसको लेकर के हम सूत्र बनाएंगे माइनस वाले को और ये छोड़ देंगे। या फिर हम यहाँ एक काम कर सकते हैं, जहाँ पर मैंने पहले जोड़ा है ना, चूंकि यहाँ माइनस है तो पहले घटा लो बाद में जोड़ दो, तो ज़्यादा इजी हो जाएगा आपके देखने में। ऐसे भी कर लो जैसे मैंने किया तब भी कोई गलत नहीं है, लेकिन इससे समझने में आपको थोड़ा सा हेरा फेरी हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें इसका वर्ग पहले हम घटा लेते हैं फिर जोड़ देंगे, जिससे कि फार्मूला बनाने में थोड़ा सा आपको आसानी हो। नियम में मैंने यही तो लिखा था ना कि उसका वर्ग जोड़ेंगे और घटाएंगे, तो चाहे पहले जोड़ दो बाद में घटा दो, या पहले घटा दो बाद में जोड़ दो, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इस तरह से आपका ये इतना मिलके सूत्र बन जाएगा बच्चा, इतना मिलके क्या बन जाएगा, ये ये बन जाएगा x minus one upon four का होल स्क्वायर, ये सूत्र बन गया आपका इतना। फिर ये बच रहा है बच्चा छोटा वाला, सा अब इसको हल कर लो, सात का वर्ग उनचास, ये सोलह, ये हो जाएगा उनचास बटा सोलह और ये प्लस तीन बटा दो। आया ना समझ में? आगे का स्टेप तो तुम लोग कर ही ले जाओगे, हाँ कर ले जाओगे ना बच्चा, कर ले जाओगे ना, इसमें तो कोई लफड़ा नहीं है किसी को, कर ले जाओगे ना। लेकिन अब एक बात यहाँ पे ध्यान दो आप लोग, जो हम लोगों ने कुछ किया है उसे ध्यान दो, एक बात ध्यान दो। अच्छा मुझे ये बताओ, इसको जो मैंने माइनस वाला पहले कर लिया, प्लस वाला बाद में कर दिया, ऐसा करके बिल्कुल सही नहीं किया ना? हाँ, ऐसा करने से कोई मतलब नहीं। देखो थोड़ा सा हमने सोचा कि ये सही हो जाएगा, क्योंकि फार्मूला में तो ए भी प्लस होता है, बी भी प्लस होता है ना बच्चा, ए भी प्लस होता है, बी भी प्लस होता है ना, तो इसे आप प्लस ही रहने दो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि आगे चल के आपका पलट जाएगा नहीं तो। हाँ, क्योंकि माइनस का तो कोई सूत्र होता ही नहीं है। एक बात ध्यान दो, अगर हम इसे ऐसे लिखें ए का square minus two A B minus B का स्क्वायर, तो ये कोई सूत्र नहीं होता है, ये कोई सूत्र नहीं होता है, गलत है ये। अभिषेक कुमार तुम मोबाइल नंबर का है कमेंट कर रहे हो? हाँ, ये कोई फार्मूला होता ही नहीं माइनस माइनस नहीं। माइनस वाले में क्या होता ना बच्चा, जो यहाँ पे माइनस होता है ना, अगर यहाँ पे माइनस होता है तो ये सूत्र में केवल टू ए बी माइनस हो जाता बस, माइनस वाले में केवल टू ए बी माइनस हो जाता बस, बाकी सब प्लस रहता है, ठीक है। तो जो यहाँ पे हम लोगों ने बनाया है इसका तो कोई सूत्र होता ही नहीं था, तो ये इतना बन जाएगा, ये माइनस में बचेगा, तो बच्चा आपका ये कितना बचेगा माइनस में, बस ये माइनस हो गया इतना। आगे बढ़ो, बड़े प्यार से समझोगे तो समझ में आएगा। मिस्टर सूरज वर्मा, मैं दोबारा बता दूंगा, लेकिन अभी पहले समझो। सूरज कुमार परेशान मत हो। अब देखो, हाँ ध्यान दो, तो क्या होगा? हाँ बिल्कुल मिस्टर दीपांशु नहीं समझ में आएगा तो बता देना बच्चा, ठीक है। देखो माइनस वाले सूत्र में जो है, माइनस वाले सूत्र में माइनस टू ए बी होता है, बाकी बी प्लस होता है, तो इस वजह से देखो यहाँ पे माइनस तो है ना, तो टू ए बी तो माइनस है ना। अब चलो आगे, इसको आगे स्टेप में हल करेंगे हम लोग, बराबर जीरो लगा दो, तो ये आपका x minus one upon four का होल स्क्वायर ऐसे रहेगा, ये आपके उधर जाएंगे तो ये plus forty nine upon two हो जाएगा, ये माइनस थ्री अपान टू हो जाएगा, आ, ये सिक्सटीन है बच्चा। अब इनको हल कर लो फटाफट। अच्छा एक बात बताओ तुम लोग, सोलह और दो का एलसीएम कितना होगा? What is the LCM of sixteen and two?
जल्दी बोलो दीपांशु जी, मिस्टर अभिषेक कुमार तुम भी बता दो बच्चा। चलो तो 16 और 2 का एलसीएम कर लोगे आप, इसको ऐसे रहने दो तब तक। X minus one upon four का होल स्क्वायर, इनका एलसीएम सिक्सटीन होगा, बिल्कुल सोलह होगा, एलसीएम सोलह होगा। अवंतिका पटेल आपको लाफा नहीं आता है, रिशु साहनी का बिल्कुल सही है। सोलह को सोलह से भाग करोगे तो एक आएगा, उनचास में गुणा कर दो, माइनस दो से करोगे तो आठ आएगा, आठ त्रिक चौबीस कर दो। देखो जिनको एलसीएम नहीं आता वो सीख लें, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं, एलसीएम करना आना चाहिए। इस तरह से आप इसे हल कर लोगे, चुटकी भर में लग जाएगा ये, एक सेकंड के अंदर आपके पास आ जाएगा दौड़ के। ये x minus one upon four ये होल स्क्वायर कर लो बच्चा, उनचास से चौबीस घटाओगे पच्चीस आएगा, पच्चीस बटा सोलह बन जाएगा, ठीक है, ये बन जाएगा ना। जब इतना आ जाएगा तो क्या करोगे तुम लोग, एक लाइन और लिखोगे, नीचे लिखोगे दोनों पक्षों का वर्ग कर, वर्गमूल करने पर, ये दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर, नीचे एक लाइन और लिख लेना आप लोग, लिखना दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर, उसके बाद इसको बना लेना, ठीक है, उसके बाद इसको बना लेना। एक बटा चार नहीं सात बटा चार है बच्चा, कहाँ पे भैया? हाँ हाँ ठीक है ठीक है, वेरी गुड, सात बटा चार है जी, बिल्कुल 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 मिस्टर दीपांशु जी वेरी गुड। चलिए ठीक है, ये सेवन अपान फोर है, आप एक्टिव रहिए बिल्कुल। ये क्या है, सेवन अपान फोर है, कोई बात नहीं, अभी वहां तक हम लोग नहीं पहुंचे हैं, ठीक है, बहुत बहुत थैंक यू. कुल मिला के सूत्र इसी के सहारे बन रहा है, बस इतना समझना है। जब इसको खोलोगे तो x minus seven upon four आएगा, इक्वल फाइव आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव का वर्गमूल सिक्सटीन का फोर आ जाएगा। हल कर लोगे बच्चा तो यक्स बराबर कितना आएगा, पाँच बटा ये चार और धन सात बटा चार। आगे नीचे दिख रहा है कि नहीं बता दो पहले मुझे, ये नीचे दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? आ, नहीं दिख रहा होगा मुझे लग रहा है, तो मैं इसको ऊपर लिख देता हूँ, यहाँ से नीचे नहीं लिखूंगा, जाने दो, यहाँ से नीचे नहीं लिखूंगा, जहाँ तक दिख रहा है ठीक है। तो इसके आगे अब हम मान निकाल लेंगे तीसरा पक्ष, चलो फटाफट। तो क्या करोगे बच्चा, यहाँ से यक्स इक्वल आपका ये फाइव अपान फोर और प्लस ये सेवन अपान फोर करोगे तो ये ट्वेल्व अपान फोर आएगा, यानी क्या आएगा, x equal twelve upon four आएगा, मतलब तीन आएगा एक्स का मान। क्या आएगा बच्चा, यक्स का मान तीन आएगा। बोलो तीन आएगा कि नहीं? अरे यार एक लाइन और कर लो, सात पाँच बारह हो जाएगा बटा चार हो जाएगा, यक्स का मान तीन आएगा, लेकिन सिर्फ एक ही मान नहीं आएगा। क्यों?
क्योंकि ये समीकरण जो दिया गया था द्विघात समीकरण था। द्विघात समीकरण के हमेशा दो मूल होते हैं। कितने होते हैं बेटा? दो मूल होते हैं बच्चा। हाँ, तो इसमें एक ही मूल तो होगा नहीं, इसके दो मूल होंगे। तो दूसर का मूल कहाँ गया मिस्टर कपिल कुमार? दूसर का वाला कहाँ गया? देखो, जब हम लोगों ने यहाँ पे वर्गमूल लिया था तो यहाँ पे ये जो मान आया था वो प्लस माइनस दोनों में आया है। ये प्लस माइनस दोनों में आया ना, दोनों में आया था। तो यहाँ पर हमने प्लस मान लेकर के हल किया है। क्या किया है? प्लस वाला मान लेके हल किया है। आप अगर ध्यान दो तो मैंने प्लस वाला फाइव अपान फोर यूज किया ना। यहाँ पे ब्रैकेट में चाहे आगे लिख लो, दिख रहा है ना, नहीं दिख रहा तो मैं दिखा दूंगा, थोड़ा सा रुक जाओ, आ, कुछ सेकेंड रुक जाओ, मैं दिखा दे रहा हूँ साइड में। एक बार प्लस का वैल्यू लोगे, एक बार माइनस का। चलो इधर साइड में देख लो, फिर मैं इधर घुमा दूंगा कैमरा, अभी टेंशन मत लेना। यहाँ पे लिख लो ब्रैकेट में प्लस चिन्ह लेने पर, प्लस चिन्ह लेने पर, यानी प्लस चिन्ह लेने पर जो मान आ रहा है वो क्या आ रहा है? तीन आ रहा है। नीचे फिर से हल करोगे, यक्स इक्वल माइनस का फाइव अपान फोर और प्लस का सेवन अपान फोर, इस तरह से यक्स इक्वल आएगा बच्चा आपका टू अपान फोर, यानी यक्स का मान एक बटा दो आएगा। कोष्टक में लिख देना माइनस चिन्ह लेने पर, माइनस चिन्ह लेने पर। इस तरह से आपके यक्स के दो मूल आ जाएंगे। कौन कौन? एक एक बटा दो आ जाएगा और एक तीन आ जाएगा। समझ में आ गया ना? ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा क्वेश्चन, थोड़ा सा बिग हो जाएगा बाबू, लेकिन बड़ा इजी है, ठीक ना? नहीं समझ में आएगा तो बता दो, मैं फिर से इसे समझा दूंगा एक तरफ से अच्छे से। चलो आया ना समझ में? मिस्टर बंसी जी आ गया ना भाई? बंसी आ, रोलयान, रोलयान नहीं, इनका नाम बड़ा खतरनाक है, बस मैं बंसी ही बोलूँगा। चलो आ गया ना सभी को समझ में? जल्दी से फट से सभी बच्चे इस सेशन को लाइक कर दो तुरंत, देर मत करो। हो गया ना इतना? चलिए एक बार मैं इसको फिर से समझा देता हूं, जो बच्चे अभी जुड़े हैं उनको, जिससे कि समझ में आ जाए। थोड़ा सा ज़्यादा दिमाग लगाना इसमें, जैसे मिस्टर कपिल कुमार, प्रियंका, अंकिता, सूरज, दीपांशु, आ, और कौन है, नेहा प्रजापति, कुछ बच्चे पहले से जुड़े थे उनको समझ में आ गया होगा। जो बच्चे अभी अभी जुड़े हैं वो ध्यान दें, ठीक है। अब ध्यान दीजिए, इसमें बच्चा तीन स्टेप फॉलो करना होता है। कौन कौन सा? तीन स्टेप फॉलो करना होता है। पहला स्टेप में जो यक्स स्क्वायर का गुणांक होता है उससे दोनों पक्षों में भाग करते हैं। तो इसमें यक्स स्क्वायर का गुणांक देखो दो है, तो हमने क्या किया था, दो से सभी में भाग कर दिया था दोनों पक्ष में, ये मैंने किया।
दूसरा स्टेप में क्या करते हैं बच्चा, सेकेंड स्टेप में करते हैं बेटा कि क्या करते हैं, मध्य पद को दो बटा दो से गुणा करते हैं। तो ये मध्य पद सेवन एक्स अपान टू था, इसको मैंने टू अपान टू से मल्टीपल कर दिया, बाकी कुछ नहीं किया, दूसरा स्टेप था। तीसरा स्टेप थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, नीचे आपको नहीं दिख रहा होगा तो मैं दिखा दूं नीचे। तीसरा स्टेप में क्या करते हैं भैया कि जो मध्य पद का गुणांक होता है, मध्य पद में जो एक प्रकार से कहें तो जो चर का गुणांक होता है, जैसे इसमें सेवन अपान टू है, उसको वन अपान टू से गुणा करते हैं, यानी एक बटा दो से गुणा करते हैं। और एक बटा दो से गुणा करने के बाद क्या करते हैं, जो मिलता है उसका वर्ग इसमें जोड़ देते हैं और घटा देते हैं, ये उसका वर्ग जोड़ देते हैं और घटा देते हैं। फिर जो ये नंबर लिखा होता है आचार पद, उसे लास्ट में वैसे लिख देते हैं। बस यही मुश्किल वाला था तीसरा स्टेप, बाकी सब आसान है। अब आगे देखो कैसे, यहाँ पर मैंने क्या किया, आप अगर यहाँ एक चीज़ ध्यान दो तो आपका ये फार्मूला बन रहा है। क्या बन रहा है बच्चा, ए का square minus two A B और धन बी का स्क्वायर बन रहा है ना। तो हमने इसको सूत्र बना दिया था ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी ए माइनस बी का होल स्क्वायर ये बन गया। और ये माइनस का देखो सात बटा चार, ये प्लस वाला तो यूज हो गया सूत्र में, जहां तक मैंने लाइन खींचा है ये तो सूत्र में यूज हो गया, लेकिन जो ये माइनस का सात बटा चार था बच्चा, ये माइनस का सेवन अपान फोर बच रहा था, तो सात का वर्ग करोगे, स्क्वायर करोगे उनचास होगा, फोर का स्क्वायर करोगे तो सिक्सटीन होगा। इस तरह से आपका ये उनचास बटा सोलह हो गया। और ये तीन बटा दो जैसे था, इसको मैंने वैसे लिख दिया इज्जत के साथ, कुछ कोई कुछ नहीं किया इसमें। अगला लाइन में मैंने इसको ऐसे लिख लिया, इसमें सोलह और दो का एलसीएम लिया तो क्या होगा, आपको पता है क्या होता है। आ, एक मिनट रुक जाओ थोड़ा सा। देखो ये सभी बराबर के इस पार है ना, इस पार है, इनको मझधार के उस पार भेजेंगे तो उनचास उधर जाएगा, तो ये जो माइनस में है ये उनचास बटा सोलह प्लस में हो जाएगा, तीन बटा दो इधर प्लस में है उधर जाएगा, ये माइनस में हो जाएगा। भाई इनको दूसरी साइड भेज दिया और ये दूसरी साइड है। यहाँ पे देखो बराबर के बाद जीरो था, यहाँ पे बराबर के बाद ये सब हो गए। अब सोलह दो का एलसीएम लिया, सोलह आया। उसके बाद क्या किया मैंने, ये थोड़ा इसके खोपड़ी पे लग रहा है इसलिए इसको थोड़ा डाउन कर दो, ये हल कर लिया बस, बाकी कुछ नहीं करना यार, इसको हल कर लिया। आ, ये देखो पच्चीस बटा सोलह आया था, पच्चीस बटा सोलह आया था, इधर x minus seven upon four आया था, इसका वर्ग था, दोनों पक्षों का वर्गमूल कर दिया, इसमें दोनों पक्ष का वर्गमूल कर दिया, तो इसका वर्गमूल करेंगे तो x minus seven upon four आ जाएगा। अब ये कैसे आएगा जरा समझ लो प्यार से एक चुटकी भर में।
जैसे तुम लोगों ने देखा होगा कि जब हम कभी अंडर रूट तीन का स्क्वायर करते हैं तो आप कहते हो कि तीन होगा ना, यही कहते हो ना। यानी अगर किसी एक समान संख्या का अगर हम वर्ग करें तो ओ सॉरी वर्गमूल करें जिस पे पहले से वर्ग लगा हो तो उसका उत्तर वही मूल संख्या होती है। तो जैसे अंडर रूट तीन का स्क्वायर तीन होता है, उसी तरह से ये same x minus seven upon four का जो वर्ग है वो करने के बाद x minus seven upon four आ गया। उसके बाद क्या किया मैंने, पच्चीस बटा सोलह का वर्गमूल करोगे, आपको पता है बच्चा पच्चीस का वर्गमूल पाँच आता है, सोलह का वर्गमूल चार आता है, ये सबको पता है, तुम सबको पता है। तो वर्गमूल अगर आता है तो फिर दिक्कत क्या है, मैंने लिख दिया और ये प्लस माइनस दोनों में आता है, ध्यान रहे। इसके बाद हमने क्या किया, ऊपर एक बार प्लस चिन्ह ले लिया, फाइव अपान फोर को एक बार प्लस में यूज किया तो ये x equal five upon four plus seven upon four हो गया। फिर यहाँ से हल किया तो तीन आया, एक बार x का मान माइनस में ले लिया, क्या ले लिया, माइनस में ले लिया। तो जब माइनस में ले लिया तो ये minus five upon four plus seven upon four, इसको हल कर लिया तो एक बटा दो आया। इस तरह से इस द्विघात समीकरण के पूर्ण वर्ग विधि से हमने दो मूल सफलतापूर्वक निकाल लिए। जिन छात्रों को लिखना फटाफट लिख लो। गरिमा त्रिपाठी जी गुड मॉर्निंग, लेकिन आप काफ़ी देर से जुड़ी हैं इसलिए हो सकता है आपको चीज़ें समझ में ना आए, इसलिए आप टाइम से जुड़िए और सीखिए। चलिए अब फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं इस कारवां को लेकर के। सभी बच्चे समझ गए? भाई दीपांशु जी होमवर्क काहे को, क्लास बंद कर दें क्या, यही चाहते हो? अरे एक सवाल और कर लो बच्चा जिससे और क्लियर हो जाए, इसमें का सेकंड पार्ट भी कर लो तुम लोग, चलो दूसरा वाला भी कर लो, सेकंड पार्ट भी कर लो, जिससे कि थोड़ा सा कंफ्यूजन जिनको है उनकी दूर हो जाए, जो अभी अभी जुड़े उनका भी क्लियर हो जाए। यार शुभम कुमार तुमको उसमें ब्लॉक किया था, तुम इसमें भी ब्लॉक होना चाहते हो? कमाल के बच्चे हो, भगवान तुमको बनाए कहाँ। हम इस बात को सोच के पछता रहे हैं कल ऐसे। तुमको मैंने चार पांच बार बताया, आठ बार बताया कि बच्चा हो बेटा हो, तुम कहीं चले जाओ दुनिया से दूर, जहाँ पे तुमको ट्रिक वाले मिल जाएं। बहुत अच्छे से बताया, समझाया था कल कई बार प्यार से कि PVRstudy 2.0 चैनल पे क्लास चलेगी ट्रिक वाला, 15 अक्टूबर से सुबह 7 बजे देखना। वहाँ पे तुम खूब ट्रिक पढ़ना, वहाँ पे मैं बेसिक पढ़ाऊंगा ही नहीं, लेकिन तुम्हें अगर समझ में आए तो हमें लग रहा भगवान ने तुमको कुछ दिया नहीं साथ में, ऐसे भेज दिया खाली हाथ। दिक्कत यही है ना, क्योंकि मैं एक बार नहीं 8 बार बताया था तुमको कल, फिर भी तुम वही आप ही एक ही बात लिख रहे थे, कमेंट एक लिख लिए थे उसको पेस्ट कर दे रहे थे बार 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 जल्दी जल्दी से।
तो चलो सेकंड नंबर पार्ट लिखो जल्दी से सभी बच्चे। कक्षा दस की मैथ आप पढ़ रहे हैं, एक्सरसाइज 4.3 है, अभ्यास 4.3 है। जल्दी से लिख लो सभी बच्चे, लिख लो फटाफट, ठीक है, जल्दी से लिख लो 4.3 क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सेकेंड पार्ट। चलो सेकेंड पार्ट लिखो, सेकेंड पार्ट लिखो फटाफट। सेकेंड पार्ट क्या कहता है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, आप लोग छाप लो फटाफट, छापने में तो तेज हो ना। देखो नहीं, पांच का सेकेंड नहीं है, फर्स्ट का सेकेंड है, फर्स्ट का सेकेंड पार्ट है टू एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स। क्वेश्चन है टू एक्स का स्क्वायर प्लस एक्स माइनस का फोर इक्वल जीरो। अगर इसको हम सिंपल वे में हल करें तो कर सकते हैं कि नहीं, सोचो। मध्य पद को तोड़ करके गुणा करने पर आठ आए, घटाने पर एक आए, है कोई गिनती? गुणा करने पर आठ आ जाए, घटाने पर एक आ जाए, हमें तो नहीं लगता कोई गिनती है, नहीं आएगा ना। तो इसको हम पूर्ण वर्ग मेथड से करेंगे। बच्चा एक बार पूर्ण वर्ग मेथड एक बार फिर से सुन लो, जो नए छात्र जुड़े हैं मैं फिर से बता रहा हूँ। आशीष पांडे, कपिल कुमार, सूरज कुमार, गरिमा त्रिपाठी जी। पहले तो गरिमा जी आप ये बताइए कि आप टेंथ में हैं या फिर किसी और क्लास में हैं, क्योंकि आप अभी अभी जुड़ रही हैं। अगर टेंथ में हैं तो आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल था अभी तक, लेकिन अब नहीं है, क्योंकि मैं वही रूल फिर से बता रहा हूँ पूरा। पहला रूल है इसमें यक्स स्क्वायर के गुणांक से दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में भाग। ध्यान से देखो, यक्स स्क्वायर के गुणांक से दोनों पक्षों में भाग करना है। तो भैया यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक बताओ आप सभी मुझे जल्दी से बताओ, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या है। देखो हमें पता है कि दो है ना, तो हम ज़्यादा ना पूछते हुए पहले यक्स स्क्वायर के गुणांक से दोनों पक्षों में भाग कर देंगे। ये जीरो था तो सभी में दो से भाग कर देंगे, सब में, किसी को नहीं छोड़ेंगे, एक प्रकार का। अब क्या हो जाएगा बच्चा, यहाँ पे ध्यान दो आप लोग, ये कट जाएगा, इसे एरो लगा के सॉल्व करते चलो। तो ये यक्स का स्क्वायर प्लस ये यक्स अपान टू माइनस ये कटेगा तो टू आएगा इक्वल ये जीरो आएगा। इतना समझ में आ रहा है? चलो ठीक है दीपांशु जी, बिल्कुल रिशु जी आपका भी सही है बच्चा। दूसरा स्टेप क्या है, सेकंड स्टेप कहता है मध्य पद को मध्य पद को दो बटा दो से गुणा करिए। चलो ये भी इच्छा हम पूरी कर देते हैं, मध्य पद को दो बटा दो से गुणा कर देते हैं, तो ये एक्स स्क्वायर हो जाएगा, धन मध्य पद ये है एक्स अपान टू है, इसे हम टू अपान टू से मल्टीपल कर देंगे बच्चा। ये लो, ये लो, मैंने क्या किया, गुणा कर दिया, मध्य पद को किससे कर दिया, दो बटा दो से गुणा कर दिया। इतना समझ में आ गया ना अनंत पांडे, समझ में आया? तो मेढक बन के बैठे हो अभी। चलो ये दो स्टेप हो गए। तीसरा स्टेप थोड़ा ध्यान से समझना, क्योंकि तीसरा स्टेप थोड़ा सा आपके लिए टफ पड़ सकता है, बड़े प्यार से सुनना। थर्ड स्टेप कहता है बच्चा, क्या कहता है, मध्य पद का गुणांक, मध्य पद का गुणांक गुणा एक बटा दो, यानी जो मध्य पद का गुणांक है उसको एक बटा दो कर देंगे। ये तीसरा स्टेप है। एक बटा दो करके क्या करेंगे, तथा प्राप्त संख्या का वर्ग जोड़ेंगे और घटाएंगे, जोड़ेंगे और घटाएंगे। यही चीज तो तुमको समझना था, ठीक है। थर्ड वाला ये बताओ कि इसमें मध्य पद का गुणांक क्या है। मध्य पद का गुणांक हमें पता है बच्चा कि अगर हम यक्स अपान टू में आपसे पूछें कि इसमें गुणांक क्या है तो आप बड़े प्यार से कर लोगे, कर लोगे ना भैया। इसमें अगर यक्स का गुणांक पूछें तो वन अपान टू है। क्या है, वन अपान टू है, टू नहीं है रिसु जी, वन अपान टू है। तो चलो बच्चा इस तरह से आप इसको कर लोगे। वन अपान टू को क्या करोगे, एक बटा दो से गुणा करोगे तो आपको पता है एक बटा चार आ जाएगा, नीचे दिख रहा है ना। तो हम क्या करेंगे, एक बटा चार का वर्ग इसमें जोड़ देंगे और घटा देंगे। इसको अभी ऐसे लिख दो, इसमें कुछ नहीं करेंगे। एक बटा चार का वर्ग इसमें हम जोड़ देंगे, मान पे कोई फर्क ना पड़े इसलिए इसको ऐसे इसमें से घटा भी देंगे, माइनस का दो इक्वल शून्य कर देंगे। बस यही करना था, इसको हल कर लो, आपका मान आ जाएगा। अब हल कैसे करते हैं थोड़ा सा आपको सोचना है इसके बारे में, बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है। चलो वेरी सिंपल सा कर लो बच्चा फटाफट। हम लोग जानते हैं, इस सूत्र जानते हैं, आप लोग भी जानते हो, ए प्लस बी का whole square, A minus B का होल स्क्वायर, पढ़ते पढ़ते बुढ़ा गए हो। चलो देखो कैसे, अब मैं ये रूल मिटा दे रहा हूँ, जिन बच्चों ने रूल नहीं देखा, मैंने दो पार्ट करवाए, दोनों में लिखवाए थे, आप लोग पीछे वीडियो कर लो और समझ लो। ये थोड़ा सा टफ है, ये टॉपिक थोड़ा सा कठिन पड़ सकता है, मिस्टर कपिल कुमार आ रहा ना, लेकिन क्या करोगे बच्चा, अगर समझने की कोशिश करोगे तो आ जाएगा। और हर रोज़ मैं आप लोग का नाम भी नहीं बोलता हूँ, आप देखते होंगे, सिर्फ पढ़ा देता हूँ बस। तो फिर इस उम्मीद में ना रहा करो हर दिन कि मैं आपका नाम बोलूँगा, ठीक है। इस कारण से आप डेली ईमानदारी से पढ़ाई किया करो। अगर पढ़ने के लिए जुड़ते हो तो नाम से कोई मतलब नहीं है, और अगर नाम लेने के लिए जुड़ते हो तो पढ़ नहीं पाओगे, इस बात को भी जान लो, ठीक है। इसलिए पढ़ने के लिए जुड़ा करो, नाम पुकारने के लिए नहीं। हमें पता है, क्या पता है, नीचे दिख रहा है, मैं एक लाइन और लिख दूं। चलो नीचे मैं क्या लिख रहा हूं सुन लो, एक्स का स्क्वायर प्लस, हम नीचे नीचे का गुणा करेंगे, ऊपर गुणा नहीं करेंगे, तो ये हो जाएगा बच्चा यक्स अपान फोर, ठीक है, और प्लस वन अपान फोर का whole square minus one upon four का होल स्क्वायर माइनस का टू इक्वल जीरो। नीचे दिख रहा है ना, जहां मैंने लिखा है पूरा दिख रहा होगा। अब अगर आप देखो तो ए का स्क्वायर धन टू ए बी, हाँ बन रहा है ना, क्या बन रहा है, टू ए बी बन रहा है कि नहीं? आ, लेकिन आप लोग कहोगे इसमें यक्स कहाँ है, इसमें यक्स है बच्चा, इसमें यक्स अपान फोर में आपको नहीं दिख रहा होगा, इसमें दो पद है। क्या क्या है, यक्स अपान फोर में दो पद है, इसे तुम x into one upon four लिख सकते हो कि नहीं, बोलो, लिख सकते हो ना, लिख सकते हो ना। तो अगर इसे तुम इसको ऐसा लिख सकते हो ना बच्चा, तो यक्स जो है इसमें ए है और वन अपान फोर क्या है, बी है। बात समझ में आई ना, यक्स ए है एंड वन अपान फोर क्या है, बी है। तो इस तरह से आप इसे कह सकते हो टू और ये A B, x upon four क्या है, ए बी है, ए बी, ठीक है। तो ये आपका फार्मूला बन जाएगा कितनी की जगह पे, ये आपका इतना की जगह पे सूत्र बन जाएगा बच्चा, ये आपका सूत्र बन जाएगा। अ, सूत्र में क्या बनेगा देखो, x plus one upon four का होल स्क्वायर है ना, कितना इजी। आशीष यादव जी आ रहा समझ में, पूजा कुमारी अभी अभी आप आ रही हो, बड़ी जल्दी आ रही हो आप। ये वन अपान सिक्सटीन हो जाएगा भाई, ये एक बटा चार का वर्ग सोलह और एक का वर्ग एक और माइनस का दो इक्वल का जीरो। हल कर लो, इतना तो कर लोगे, सब बच्चे कर लोगे इतना, लेकिन यहाँ पे कुछ गड़बड़ है तो बता देना।
कुछ गड़बड़ नहीं है ना? चलो फिर यहाँ पे एरो लगा लो, यहाँ पे arrow, x plus one upon four का होल स्क्वायर इक्वल, इन सबको उधर भेज दो तो ये वन अपान सिक्सटीन प्लस हो जाएगा, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, वन अपान सिक्सटीन प्लस हो जाएगा और प्लस का टू इक्वल जीरो। ओहो जीरो कहाँ लगाओगे बच्चा, बस हो गया। हाँ हमने क्या किया, पक्षांतर कर दिया जो भी अचर पद थे। अब इनको इधर है हल कर लो झटक पटक के, तो ये x plus one upon four का होल स्क्वायर इक्वल एक एक का में एक, सोलह दूना बत्तीस एक तैंतीस बटा सोलह आएगा। आप सबको पता है यही आएगा ना, यही आएगा ना। नीचे लिखोगे दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, क्या लिखोगे, सॉरी दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर, नीचे लिख लो दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर लिख लिए। और उसको लिखने के बाद क्या करोगे, ये लिख लेना, ऐसे ऐसे लिख लेना। अब आप लोग इसे दो बार करोगे, याद रहे दो बार करोगे। मैंने तो एक लाइन शार्ट कर दिया, मैंने तो इसी पे टोपी पहना दिया, वर्गमूल लगा दिया, लेकिन तुम लोग क्या करोगे, इस पे नहीं लगाओगे, इसको ऐसे रहने दोगे। नीचे लिखोगे दोनों पक्षों का वर्गमूल करने पर, और फिर ये चीज़ नीचे लिखोगे, इसको ख़राब नहीं करोगे कॉपी में। हाँ इस तरह से करोगे अगर आप लोग तो आपको समझ में आ गया होगा। ये आंसर आ गया है, मैं साइड में इसे हल करके दिखा देता हूँ कंप्लीट करके। इधर साइड में देख लो आप लोग। चलो यहाँ पे देखो, वर्गमूल करोगे बच्चा x plus one upon four आएगा, ये प्लस माइनस, देखो तैंतीस का तो वर्गमूल होगा नहीं, लेकिन सोलह का हो जाएगा। तैंतीस का वर्गमूल पूरी तरह से नहीं होगा, सोलह का हो जाएगा, तो इस तरह से इतना आ जाएगा। एक बार प्लस वाला मान ले लो, एक बार माइनस वाला ले लो। तो बच्चा क्या करेंगे, एक बार हम प्लस वाला मान लेंगे तो यक्स इक्वल अंडर रूट तैंतीस बटा फोर, ये उधर जाएगा माइनस वन अपान फोर, नीचे दिख नहीं रहा होगा ना, आगे हल कर देता हूँ। अंडर रूट तैंतीस माइनस वन अपान फोर, ये x का एक वैल्यू हो जाएगा। बता देना नीचे नहीं दिखेगा तो ये दिख रहा कि नहीं, नहीं दिखेगा तो बता देना, मैं नीचे दिखा दूंगा। Under root thirty three minus one upon four, ठीक है, दिख रहा है कि नहीं? मिस्टर कपिल कुमार, दीपांशु, अनंत, पूजा, नेहा, आ, और कौन है भाई अनंत, तुमको नहीं दिख रहा है? वैसे भी तुम्हारी आंखें थोड़ा छोटी हैं। चलो मैं थोड़ा नीचे कर देता हूँ, ये लो, अब तो दिख गया, और क्या देखोगे?
चलो ठीक है ना, दिख रहा है ना। तो ये हो गया x का एक मान, ब्रैकेट में लिख लेना प्लस चिन्ह लेने पर, इधर साइड लिख लो, इधर साइड लिख लो, यक्स इक्वल माइनस का under root thirty three upon four, minus लगा के लिखना। यहाँ पे लिखोगे माइनस चिन्ह लेने पर, भाई इसका वर्गमूल किया तो प्लस माइनस दोनों में आया ना, प्लस माइनस दोनों में आया है, तो माइनस चिन्ह अगर लोगे तो ये तो ऐसा ही रहेगा। इस तरह से आपका जो यक्स का वैल्यू आएगा बच्चा, माइनस का under root thirty three minus का वन अपान फोर, यानी आपके दो मूल आ गए समीकरण के। कितने आ गए बेटा? दो मूल आ गए बच्चा। वो कौन कौन से आ गए? वो जो आए आपको खुद ही दिख रहे हैं, दिख रहे हैं ना। X का एक मूल आया है under root thirty three minus one upon four, दूसरा मूल आया है minus under root thirty three minus one upon four. ये x के दो मूल हैं। ये आपका था कक्षा दस की एनसीईआरटी मैथ एक्सरसाइज 4.3 का सवाल नंबर फर्स्ट का सेकेंड एंड फर्स्ट पार्ट। इस तरह के इसमें दो पार्ट और हैं जिसको आप खुद से करोगे, मैं इसको नहीं बताऊंगा, आप खुद से कर लेना। अगर कोई डाउट होगा तो बता देना। इसको खुद से करोगे तुम सब लोग, ठीक है, सभी लोग कर लेना। तो मिलते हैं फिर, आज के लिए इतना ही। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप कमेंट करके बता देना, मैं ये सवाल मिटा दे रहा हूँ, या फिर आप ऊपर देखो तो नंबर दिख रहा भैया, ठीक है, ये लिख लो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। जो छात्र पूरा कंप्लीट कोर्स अच्छे से पढ़ना चाहते हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑन करके रखें, और अपना नाम, क्लास का नाम, अपने शहर का नाम इस व्हाट्सएप नंबर पर भेजें और वो फ्री की सारी क्लास देख सकते हैं। उनको व्हाट्सएप के ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। नंबर मैंने लिख दिया है, ठीक है। तो बंद करें, किसी के मन में कोई सवाल है तो बोल दो। कपिल कुमार, पंकज मदेसिया, पूजा कुमारी, सुधांशु, अंजलि, मनीषा, आगे सभी को समझ में। बहुत से छात्रों के कमेंट हमें नहीं दिख रहे हैं क्योंकि कमेंट तो ढेर सारे बच्चों के आ रहे हैं, सभी का तो हम पढ़ भी नहीं पाते हैं, लेकिन जिनके पहले आते हैं उनका नाम हम बोल देते हैं। तो फिर चलते हैं, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। आपसे एक विनम्र निवेदन है कि आप इस क्लास को खूब शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। आपके साथ जो भी बच्चे पढ़ते हैं उनके नंबर पे, उनके मम्मी पापा के नंबर पे, उनके भैया दीदी के नंबर पे व्हाट्सएप का इसका जो लिंक है ना वीडियो का, व्हाट्सएप पे भेज दो, ग्रुप में भेज दो, फेसबुक इंस्टा जहाँ पे जो भी करते हो सब भेज दो हर जगह। ज़्यादा बच्चे आएंगे और अच्छी क्लास चलेगी और अच्छे से पढ़ाएंगे और बड़ी क्लास चलेगी और रेगुलर चलेगी। तो बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा जोड़ो आप लोग, ठीक ना। हाँ तो इतना करना, मिलते हैं फिर।